मध्य प्रदेश में होने जा रहे विधानसभा चुनावों में कांग्रेस कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है। वहीं अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता और ठियोग विधानसभा क्षेत्र से विधायक कुलदीप सिंह राठौर को मध्य प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस पर्यवेक्षक नियुक्त किया गया है। मध्य प्रदेश के दौरे के बाद Shimla पहुँचे कुलदीप राठौर ने मीडिया से बातचीत के दौरान बताया कि मध्य प्रदेश में चुनावी रुझान कांग्रेस पार्टी के पक्ष में है। इस दौरान उन्होंने प्रदेश सरकार से सेब सीजन के चलते हिमाचल की सड़कों को दुरुस्त करने की मांग भी की।
देखिए, मैं आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ कि ये जो रोड है, ये लगभग डेढ़ वर्ष पूर्व जो है वहाँ स्लिप आया था, लेकिन तब से यहाँ काम ढंग से नहीं हो पाया। और आप लोग जानते हैं कि हमारी सरकार बने छः महीने हुए हैं और ये छः महीनों में हमारा प्रयास था कि सड़क का हम जल्दी से जल्दी निर्माण करें। और आपने देखा होगा कि पिछले दिनों हिमाचल प्रदेश में जो है काफ़ी बारिशें होती रही, जिससे जो काम है वो बीच में बाधा जो है आती रही। इस रोड का एक पोर्शन लगभग पूरा हो गया था और अचानक जो दूसरा भाग है वहाँ काफ़ी बड़ा स्लिप आया और पूरी रोड जो है क्षतिग्रस्त होगी और ये यातायात के लायक नहीं रही। कल, पिछले कल जो हमारे लोक निर्माण मंत्री हैं विक्रमादित्य सिंह जी, वो भी उस क्षेत्र में गए, मैं स्वयं गया और हमने सारे जो ऑफिसर्स हैं, हमारे चीफ इंजीनियर्स हैं और हमारे जो स्थानीय ऑफिसर्स हैं, एसडीएम हैं, सब लोगों से हमारी बैठक हुई और ये निर्णय लिया गया कि हम वहाँ वैली ब्रिज जो है का निर्माण करेंगे। और हमने हिदायत दी है और हमें इस बात का आश्वासन दिया गया है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर वैली ब्रिज जो है वहाँ लगा दिया जाएगा, ताकि यातायात को जो है सुचारू रूप से शुरू किया जा सके। और बाकी जो काम वहाँ चल रहा है उसके लिए भी हमने निर्देश दिए हैं कि उस काम को भी जल्दी से जल्दी जो है पूरा करने का प्रयास करें।
बाईपास पिछले।
बिल्कुल सही है। अब आप स्वयं कह रहे हैं कि पिछले लगभग सात आठ सालों से का, काम जो चल रहा है, लेकिन पूरा नहीं हो पाया। और मैंने तो बनने के बाद बार बार मैंने दौरे किए, उस क्षेत्र के दौरे किए और ख़ुद भी जाकर मैं साइट में गया। थोड़ा सा जो व्यवधान आया वहाँ भी एक स्लिप आया जिस वजह से सड़क क्षतिग्रस्त हुई और रिवाइज्ड जो एस्टीमेट है वो केंद्र सरकार को भेजा गया, क्योंकि ये national highway authority of India के अंतर्गत है। लेकिन अभी तक वहाँ से जो है पैसे का भुगतान नहीं हुआ। हम लोगों ने दिल्ली बात की है, हमारे ऑफिसर्स भी बात कर रहे हैं और हमने अपने ऑफिसर्स को ये भी कहा है कि अगर अगर दिल्ली से पैसा नहीं भी आ रहा है तो कोई वैकल्पिक व्यवस्था करनी ज़रूरी है, क्योंकि बगैर पैसे के तो रोड बनेगा नहीं। तो हम उस व्यवस्था में जुटे, जैसे ही पैसे का आवंटन होता है या प्रबंध होता है, इस रोड को जो है हम सुचारू रूप से पूरा करने का जो है प्रयास करेंगे। चरण पूरा हुआ है दौरे का, तो उसमें लगभग मैंने दस से बारह चुनाव क्षेत्रों में गया हूँ और अभी मेरा जो दूसरा चरण है वो 24 तारीख के बाद जो है फिर से शुरू होने वाला है। अभी तक मैंने देखा है कि जिस ढंग से मैंने लोगों में वहाँ जोश देखा, मुझे पूरा विश्वास है कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी की जो वापसी है वो बिल्कुल तय है।
अन्य अधिकारी हैं।
देखिए, हमने हमारे चाहे डिप्टी कमिश्नर महोदय हैं और हमारे जो और ऑफिसर्स हैं उनको हमने साफ निर्देश दिए हैं, क्योंकि सेब का सीज़न बहुत जल्दी शुरू होने वाला है और अभी थोड़ा बहुत सेब आना शुरू हो भी गया है। तो हमने कहा है कि सड़कें, सड़कों का काम जो है, जहाँ सड़कें, सड़कों में स्लिप्स आ रहे हैं या सड़कें टूटी फूटी है, उनको मुरम्मत करने का काम करें। ये हो भी रहा है, लेकिन क्योंकि आगे बरसात का भी मौसम है, मानसून आने वाली है, तो हमने स्पष्ट रूप से कहा है कि बारिश की वजह से भी जो है कहीं सेब सीजन में जो है बाधा नहीं होनी चाहिए। तो हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि हम खुद भी पूरी नज़र रखेंगे और मैं तो स्वयं अपने क्षेत्र में जाकर दौरा करूंगा। शीघ्र ही मैं दौरे का कार्यक्रम बना रहा हूं और हमारा ये प्रयास रहेगा कि हमारा जो एप्पल सीजन है वो बगैर किसी व्यवधान के संपन्न हो।
City Channel के लिए कुल्लू से दिलीप ठाकुर की रिपोर्ट।